हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गार्डन अपडेट। क्या क्या लगा है मेरे terracegarden में और कुछ terracegarden का वर्क है जो आज मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। जो सब्जियाँ मैंने आपके साथ लगाई थी उनमें कितनी ग्रोथ हो गई है और क्या-क्या लगा है वो सब आज हम देखेंगे। तो उससे पहले सब्जियों को और फ्लावर्स के पौधों को अच्छा हेल्दी रखने के लिए, ग्रोथ के लिए मैं liquidfertilizer बना रही हूँ। तो ये सूखे हुए गोबर के उपले हैं या सूखा हुआ गोबर कह सकते हैं आप। तो इसे मैं पानी में भिगो कर रख दूँगी और फिर इससे liquidfertilizer बनाऊँगी। हम टेरेस पर जब सब्जियाँ लगाते हैं तो उनकी एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ती है क्योंकि उनके पास एनर्जी का लिमिटेड सोर्स होता है। हम किसी प्लांटर में या किसी पॉट में लगाते हैं। ज़मीन में लगी हुई सब्जी हो या कोई भी प्लांट हो उसकी केयर थोड़ी कम करनी पड़ती है, लेकिन अगर हम प्लांटर में लगाते हैं तो उसकी केयर एक्स्ट्रा करनी पड़ती है। हाँ हाँ, अभी अभी मैंने आपको बताया था। और हम अपने हाथों से सब्जियां उगा रहे हैं तो हमें ऑर्गेनिक चाहिए, इसलिए हमें इस तरह से organicfertilizer बनाना पड़ता है। और ये देखिए मेरे पास पहले से बना हुआ रखा था थोड़ा सा, तो इसे पानी में मैंने मिला लिया है और मैं अपने सब्जी के प्लांट्स में डालूँगी। तो सबसे पहले मैं सब्जियों के प्लांट में ही डालूँगी। ये देखिए मूली, और अब बस शाम होने वाली है, बस थोड़ी ही देर में अंधेरा हो जाएगा तो आपको वीडियो की क्वालिटी थोड़ी अच्छी नहीं दिख रही होगी। ये लगी है गाढ़ गोभी, तो बस इनमें मैं थोड़ा-थोड़ा करके डाल दूँगी। और अब ये मॉर्निंग का व्यू है, तो देखिए ये है मेरे गार्डन वेस्ट और किचन वेस्ट का कंपोस्ट जो बोरी में बनाकर रखा था, और थोड़ी सी मिट्टी भी है पुरानी, पुराने गमले की इसमें पलट दी है मैंने। और उधर देखिए जुगाड़ू प्लांटर एक मेरा तैयार है, एक कार्टून है और उसमें मैंने पॉलीथीन और बोरी लगा दी है अंदर से, और इसमें भी मैं मिट्टी भरकर और खाद भरकर कुछ ना कुछ लगा दूँगी। डेली कुछ ना कुछ थोड़ा ना थोड़ा लगाते ही रहती हूँ मैं। ये ज़्यादा पुराना कंपोस्ट तो नहीं है जो मैंने लिया है, तो देखिए अच्छे से कंपोस्टिंग नहीं हुई है, कुछ डंडियाँ हैं ही इसमें, तो डंडी डंडी में फेंक देती हूँ, चलेगा। ये हम नीचे की साइड डाल सकते हैं किसी भी प्लांटर में। तो मिट्टी के साथ इस कंपोस्ट को मैं मिक्स करती जाऊँगी और देखिए यहाँ भर दूँगी मैं।
तो मैंने सोचा है कि इसमें मैं बथुआ डाल दूँगी। बथुए के बीज मेरे पास रखे हैं। पिछले साल कुछ बथुए के प्लांट थे, उससे मैंने बीज ले लिया था और रख दिया था। तो घर का ऑर्गेनिक बथुआ खा के देखेंगे अब, बहुत ही टेस्टी लगेगा। और ये देखिए, ये एक और जुगाड़ू प्लांटर है बोरी का, इसे भी तैयार किया है। इसमें भी किचन वेस्ट और मिट्टी भर दूँगी और कुछ ना कुछ मैं लगा दूँगी। तो ये देखिए, इसमें भी भर लेते हैं। थोड़ी सी मिट्टी अंदर भर दी है और थोड़ा किचन वेस्ट की लेयर मैं लगा देती हूँ, भरूँगी नीचे नीचे।
तो इसमें मैं किचन वेस्ट।
इसलिए इसमें अलग से कोई कंपोस्ट डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरी मिट्टी पहले से भी अच्छी होती है, ऑर्गेनिक है, किसी भी केमिकल का यूज़ मैं नहीं करती हूँ। और गेंदे की तो बहार है मेरे छत पे अभी भी, और बहुत सारे गेंदे के पौधे मैंने निकाल दिए हैं, क्योंकि बहुत दिनों से वो फ्लावरिंग कर रहे थे। दिवाली के पहले से, लगभग दशहरे से खिल रहे थे ये फ्लावर, और दिवाली में तो मैंने टोकरी भर के ये फ्लावर तोड़ा था, फिर भी बहुत सारे थे, फिर भी बहुत सारे बचे थे। पड़ोसियों को भी दिया और किसी को पूजा के लिए ज़रूरत होती है तो कभी-कभी ले भी जाते हैं मुझे मांग कर। मैंने कह दिया है कि फूलों की ज़रूरत हो तो ले जाइएगा। और देखिए इधर लगी है लहसुन, इसमें बहुत खरपतवार उग गई है। खरपतवार में इसमें उगा है चौलई का साग और बथुआ, तो वो मैं आज ले लूँगी। ये अदरक लगा हुआ था। लहसुन की पत्तियों की मुझे बहुत ज़रूरत रहती है। ये टमाटर देखिए, बहुत ही अच्छी फ्लावरी सॉरी फ्रूटिंग हो रही है, इसमें टमाटर लगे हुए हैं। और बहुत सारी सब्जियां मेरे छत पर लगी हुई है, आगे वीडियो में देखिए, मेरे साथ बने रहिए। हाँ, आज का वीडियो लंबा ज़रूर है थोड़ा सा, लेकिन पूरा दिखाए बिना मेरा मन ही नहीं माना, तो मैंने वीडियो पूरा लंबा बना लिया है। और गेंदे छत पे इतनी सुंदरता बिखेर रहे हैं ये गेंदे आजकल। और ये गोभी जो अभी आपको दिखाया था थोड़ी देर पहले शायद मैंने। और देखिए इधर मिट्टी का ढेर लगा हुआ है। ये है अंबाड़ी की भाजी। अम्बाड़ी की भाजी तो अब यूज़ में नहीं आती, लेकिन इसमें फ्रूटिंग हो गई है। और इसके जो फल है अंबाड़ी के, ये चटनी के लिए काम में आते हैं। और अगले सीज़न के लिए इससे बीज भी मुझे मिल जाएंगे, इसलिए मैंने इसी में रख के रखा है। ये चौलई का साग भी मैं अभी तोड़ने वाली हूँ, साथ ही इसके बथुआ और लहसुन की पत्तियों को मैं हर सब्जी में यूज़ करती हूँ, तो आप भी लगा कर देखिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसकी पत्तियों का, प्याज की पत्तियों का। सब्जी में आप डेली डालिए।
और ये मेरा मिर्ची का प्लांट। तो इससे अभी अभी मैंने मिर्ची तोड़ा था और लगी हुई है, लेकिन फ्लावरिंग नहीं दिख रही है नई। शायद इसमें कुछ फर्टिलाइज़र और डालना पड़ेगा। और ये लगी है मेरी मूली तो देखिए मूली के पत्ते कैसे खाए खाए से हो गए हैं। और जब मैंने देखा तो बड़ी बड़ी इल्लियाँ इसमें लगी हुई थी तो मैंने निकाल निकाल कर फेंक दिया है सब एक एक चुन चुन कर। लेकिन पत्तों को तो ऐसे खा ही गई हैं उनने। मैंने थोड़ा सा दो चार दिन ध्यान नहीं दिया तो ये हाल हो गया। और टमाटर टमाटर की तो देखिए बहुत ही अच्छी ग्रोथ है, देखिए फ्रूटिंग भी है, फ्लावरिंग भी है। और ये एक बैगन का पौधा है पुराना पिछले साल का तो इसे मैंने रिपोर्ट किया है। इसका मैंने ट्रायल लिया है, देखते हैं इसमें फल लग पाते हैं क्या। और हार्ड प्रूनिंग इसकी कर दी और दूसरी बोरी में मैंने थोड़ा सा कंपोस्ट और मिट्टी भरकर लगा दिया है। तो देखिए, मुझे लग रहा है कि इसमें भी अच्छी ग्रोथ होगी और इससे भी फल मुझे मिलेगा। मेरे पास बैगन के बीज भी नहीं थे, नई पौध भी नहीं थी तो बस इसी को मैंने लगा दिया है। और बैगन हम लोग थोड़ा कम खाते हैं, इसलिए ज़्यादा लगाया भी नहीं। और ये देखिए टमाटर टमाटर की तो ज़बरदस्त फसल आने वाली है लगता है। टमाटर भी लगे हैं, फ्लावरिंग भी हो रही है और बहुत ही हेल्दी ग्रोथ है टमाटर में। तो टमाटर तो मैं हर साल बहुत अच्छे लेती हूँ, तीन या चार पौधे हर साल मेरे पास होते हैं और बहुत अच्छे टमाटर मुझे मिलते हैं। ये गाजर लगी हुई है और ये जो मैंने तैयार किया था और इसमें मैं बो दूँगी बथुआ, अभी बोने वाली हूँ बथुआ। और ये लगी है पत्ता गोभी और फूल गोभी, अपराजिता का प्लांट और ये तुलसी तुलसी जी तो ये थोड़े से डल हो गए हैं, इनकी भी थोड़ी केयर मुझे अब करनी पड़ेगी। और ये डबल चांदनी का प्लांट जो सर्दियों में डोरमेंसी में चला जाता है, तो इसमें फ्लावरिंग नहीं के बराबर हो गई है, बस थोड़ी थोड़ी सी बड्स है और इसकी जड़ें खूब फैल गई है इस प्लांटर में, तो इसे शायद रिपोर्ट करना पड़ेगा मुझे।
जीनिया के प्लांट भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, गार्डन में सुंदरता ला देते हैं, इसलिए मैं नहीं निकालूँगी। पुराना जीनिया का एक प्लांट था, वो मैंने निकाल दिया है, तो ये नए प्लांट में रहने दूँगी। आप मेरे पुराने वीडियोस में देखें, बहुत ही सुंदर जीनिया के फ्लावर आते हैं, अभी भी लगे मेरे गार्डन में, आगे देखिएगा। और ये बारहमासी लहसुन, ये देखिए ये जीनिया लगा है। और फिर से गेंदा। जीनिया के प्लांट को बिल्कुल भी केयर नहीं लगती, कैसी भी मिट्टी में आप लगा लीजिए, उसे कुछ भी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस धूप होना अच्छे से, बहुत अच्छे से चल जाते हैं। ये सदाबहार। और यहाँ मेरे पास बहुत सारी मटकियाँ रखी है जिनको डेकोरेट करके यहाँ मैं कुछ लगाने वाली हूँ इस कॉर्नर पे। और ये देखिए गुलदावली में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो गई है। ये देखिए ये वाले प्लांट में तो पूरे साल ही फ्लावरिंग हो रही थी, लेकिन इतनी रौनक नहीं थी, इतनी रौनक इसमें सर्दियों में ही आई है। पत्तियाँ तो आपको बहुत कम दिख रही होंगी और फ्लावर ही फ्लावर है। और यहाँ फिर से लगी है गाढ़ गोभी, जिसे हम नवल गोल कहते हैं। तो ये भी एक ख़राब मटके में मैंने लगाया है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि बस वेस्ट मटेरियल में ही मैं अपना गार्डन बनाऊँ। और गुलदावली और ये मूली, प्याज, प्याज की पत्तियाँ मैं तोड़ते ही रहती हूँ, इसलिए आपको दिख नहीं रही है अच्छे से। ये हरा धनिया लगा है, ये पालक है जो तीन बार मैंने हार्वेस्ट कर ली है। और इधर कहीं पत्ता गोभी, फूल गोभी, गाढ़ गोभी, ये सब मिक्स लगी है। देखिए यहाँ मुझे थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था, ये रही गाढ़ गोभी। तो गाढ़ गोभी की पौध को मैंने फूल गोभी की पौध समझ ली थी और एक एक इन दही के डिब्बों में मैंने लगाया है। और जो पत्ता गोभी की पौध थी उसे मैंने गाढ़ गोभी समझ लिया था और वो इसमें लगाया है। और इसमें थोड़ी गहराई कम है, तो देखते हैं हो पाती है क्या, मुझे यकीन है लेकिन ज़रूर होगी। मैं इसमें थोड़ी थोड़ी मिट्टी और ऊपर से भर दूँगी। तो देखिए असली में दुकान वाले भैया ने ही उल्टा पुल्टा लिख दिया था बीज के ऊपर, पत्ता गोभी के बीच पे गाढ़ गोभी लिखी थी और गाढ़ गोभी पे पत्ता गोभी लिख दिया था, इसलिए मैं थोड़ी कंफ्यूज हो गई थी। उन्होंने भी गलती से शायद गलत लिख दिया था उस पर। चलिए कोई बात नहीं, गाढ़ गोभी भी बहुत अच्छी हो रही है, इसे ही हम खा लेंगे।
तो बस सब कुछ थोड़ा थोड़ा सा मैंने लगाने की कोशिश की है। तो आप भी मेरी तरह से एक या दो गमले से शुरुआत कीजिए, कुछ ना कुछ लगाइए, आपको भी लगाने का बहुत मन होगा। और ऑर्गेनिक आप अपना हाथ का लगाया हुआ खाइए और ये घर की सब्जियों का तो स्वाद ही कुछ और होता है। पत्ता गोभी और फूल गोभी रिसेंटली लगाई है तो ये भी देखिए ग्रोथ हो रही है इनमें भी। जीनिया, गेंदा, मूली, गाजर तो मुझे जो भी खाली कबाड़ वाला जुगाड़ मिला है, उसमें मैंने लगा दिया है। किसी को डेकोरेट किया है, किसी में ऐसे ही लगा दिया है। मैं भी, मेरे बच्चे छोटे हैं तो उनको स्कूल भेजने के बाद फिर मैं ये काम करते रहती हूँ, घर के सारे काम निपटाने के बाद। तो जितना भी टाइम मिलता है, उसमें मैं ये करती हूँ। और ये देखिए, इस पे एफिड्स या फिर माऊ बोलते हैं, उनका अटैक हो गया है। तो इसका भी कुछ ना कुछ इलाज मुझे करना पड़ेगा। और ये दही के डिब्बे हैं जो मुझे सिर्फ़ दस दस रुपए में मिल जाते हैं। तो ये लाकर मैंने इन्हें पेंटिंग करके इस तरह से ये लगा दिया है। पिछले सीज़न के वीडियो में आप देखेंगे तो गुलदावली भर भर कर है, पत्तियाँ कम है, फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा है और इससे भी ज़्यादा हेल्दी थे वो वाले प्लांट। और अभी इनमें तो शुरुआत हुई है तो अभी इसमें भी देखिएगा आप फूलों से भर जाएँगे ये। लेकिन एक ही कलर दिख रहा है सारा मुझे, मेरे पास वाइट भी था और एक लाइट पर्पल भी था तो वो नज़र नहीं आ रहे हैं। हर जगह येलो ही येलो दिख रहे हैं, देखते हैं अब और भी जो लगे हैं वो कैसा कलर निकलता है। क्योंकि पत्तियाँ सबकी सेम है तो कुछ समझ ही नहीं आया मुझे। ये देखिए सदाबहार और इसमें लगा है मधुमालती का प्लांट, जिसे प्लांटर छोटा हो गया है तो दूसरी जगह रिपोर्ट करना पड़ेगा। ये गाजर। तो इस तरह से है मेरा गार्डन, कबाड़ से जुगाड़ वाला और ज़ीरो बजट वाला। बहुत ज़्यादा खर्चा, बहुत ज़्यादा खर्चा क्या मैं खर्चा करती ही नहीं हूँ। कोशिश करती हूँ घर से कंपोस्ट बनाने की, किचन वेस्ट की। और ये देखिए मूली, देखिए मूली दिख भी रही है, बन भी गई है। तो सारे मूली के प्लांट में मूली इस तरह से बनने लगी है। देखिए अभी पतली है, थोड़ी मोटी हो जाएगी तब हम इसे निकालेंगे। कितनी खुशी होती ना जब अपने हाथ से लगाए हुए सब्जियाँ या फिर फल हमें मिलते हैं। और ये मटके को मैंने डेकोरेट किया है। तुलसी माता है, तुलसी जी लगी हुई हैं इसमें। तो अभी गार्डन में ऐसे ही तितिर बितिर थोड़ा पड़ा है, इसे भी मैं अच्छी जगह ले जाऊंगी। मटका भारी है तो मुझसे उठता नहीं है, मिट्टी से भरा हुआ। तो मैं इंतज़ार कर रही हूँ कि कोई उठा कर ले जा दे, अच्छी सी जगह रख दूँगी।
और ये कुंदा का पौधा लगा है। ये कटिंग से इसी बारिश में मैंने लगाया था, फ्लावरिंग भी होने वाली है, लेकिन पता नहीं इसकी पत्तियाँ ऐसी पीली क्यों पड़ गई है, आपको मालूम हो तो मुझे बताइएगा। अब देखिए, लहसुन में से ये बथुआ और दूसरी जो भाजियाँ हैं वो मैं सारी जड़ से निकाल लेती हूँ, क्योंकि ये लगे रहेंगे तो लहसुन में अच्छी ग्रोथ नहीं होने वाली है। लहसुन में कुछ भी खरपतवार नहीं चाहिए। लहसुन की मुझे सिर्फ़ पत्तियाँ ही चाहिए, लेकिन लहसुन से मुझे मतलब नहीं है, पत्तियों का यूज़ मैं करूँगी। बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ हम बनाते हैं, मेरे रेसिपी वाले चैनल में है इसकी रेसिपी, तो इसलिए मैंने लहसुन लगाया है। ये देखिए, सारा कचरा और भाजी निकाल दी है, इतनी भाजी निकल गई है। इधर से भी भाजी तोड़ ली है। लहसुन की पत्तियाँ भी तोड़ लूँगी, सब्जी में या चटनी में डालने के काम आ जाएगी। तो जो नीचे नीचे की पत्तियाँ होती हैं ना, वो हमें तोड़नी होती है। ये नीचे नीचे की पत्तियाँ हम तोड़ते जाएँगे, ऊपर नई नई पत्तियाँ आते जाती है। और ये तो अभी अभी लगी है, अभी और बढ़ेगी लहसुन। लहसुन तोड़ लिया, धनिया तोड़ लिया और ये हरी भाजी भी मैंने अब तोड़ ली है अपने गार्डन से। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.